Welcome friends, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे online platform, online channel MPS Motivators पर। Myself mukeshkumarpandey। Friends, आज के सेशन में MPS Motivators के थ्रू हम लेकर हाजिर हैं class 11th English paper BiharBoard prose section से। It is the chapter number 9 and the name of the chapter National Unity, Nation and Nationalism. Friends, इस चैप्टर को लिखने वाले बहुत ही eminent author and a great leader of our state Bihar, Jayaprakash Narayan, popularly known as JP. Jayaprakash Narayan, जिनको हम लोग बहुत ही फेमस लीडर के तौर पर जानते हैं, जिनको संक्षेप में हम लोग जेपी भी कहते हैं, क्योंकि ये जेपी के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है हमारे बिहार और हमारे भारत में। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आज के सेशन में, देखते हैं क्लास 11th का prose सेक्शन का चैप्टर, जब हम पहुंच चुके हैं चैप्टर नंबर 9th पर। And as you know, it is the introduction class. Introduction class में मेनली टू मैटर्स, दो बातों पर हम लोग डिस्कस करते हैं। First, the objective of the title. ये जो टाइटल है National Unity, Nation and Nationalism, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? जेपी के द्वारा रचित, जेपी के द्वारा लिखी हुई यह जो एक्सट्रैक्ट है, यह जो टाइटल है, इसके लिखने के पीछे उनका क्या ऑब्जेक्टिव था, क्या मोटो था, क्या उद्देश्य था। एंड सेकेंड, लेखक का परिचय, introduction about author, introduction of author कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इंट्रोडक्शन क्लासेस में दो बातों पर हम डिस्कस करते हैं। नाइन्थ नंबर चैप्टर एंड लेखक Jayaprakash Narayan. तो चलते हैं, सबसे पहले आज की सेशन की शुरुआत करते हैं Jayaprakash Narayan के परिचय के साथ, क्योंकि Jayaprakash Narayan आज के ऑथर हैं और आज का जो लेख उनके द्वारा लिखा गया है National Unity, Nation and Nationalism. तो चलते हैं फ्रेंड्स अबाउट Jayaprakash Narayan. वैसे सभी स्टूडेंट्स जो क्लास 11 की तैयारी अपने घर पे कर रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट्स जुड़े हमारे ऑनलाइन चैनल के साथ, MPS Motivators के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो जो अपलोड हो रहे हैं आप उनको देखें, लाइक करें, शेयर करें। निश्चित रूप से आपकी प्रिपरेशन घर बैठे एकदम स्ट्रांग होगी, ये हमारा दावा है। तो रिक्वेस्ट है आप सभी क्लास 11th के स्टूडेंट्स जो BiharBoard से टैग हैं, BiharBoard के स्टूडेंट्स हैं, आप जुड़े हमारे चैनल के साथ। अंग्रेजी से लेके मैथ, साइंस, हर विषय की पढ़ाई के लिए suitable online channel MPS Motivators। आगे बढ़ते हैं friends, about Jayaprakash Narayan. Jayaprakash Narayan was born On the 11th October 1902 in Sitabdiara in Bihar in Saran district. 11 अक्टूबर 1902 को बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट यानी सारण छपरा एक छोटा सा गांव सिताब दियारा में हुआ था। The village Sitab Diara is situated between the Ganga river and the Saryu river. ये सिताब दियारा जो गांव है, एक तरफ गंगा नदी है, दूसरी तरफ सरयू नदी है। दोनों नदियों के बीच में एक छोटा सा गांव सिताब दियारा, जहां पर 11 अक्टूबर 1902 को Jayaprakash Narayan का जन्म हुआ था। And he started his education in Patna. He became a great freedom fighter of our country before independence. स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिए, स्वतंत्रता सेनानी कहलाए। स्वतंत्रता के लिए जो कुछ भी स्ट्रगल किया गया, जो कुछ भी मूवमेंट शुरू किया गया, उनमें इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा था, इनका कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा था। आफ्टर इंडिपेंडेंस, जब भारत स्वतंत्र हो गया, Jayaprakash Narayan joined the political party Janata Dal. Janata Dal से ये जुड़ गए and he became a great and an eminent leader of our country, of our state. Janata Dal political party से जुड़ करके Jayaprakash Narayan एक बहुत ही विख्यात एंड महान नेता बने। एंड एक नेता के तौर पर, एक राजनेता के तौर पर इनका कंट्रीब्यूशन हमारे स्टेट के लिए, हमारे सोसाइटी के लिए, हमारे कंट्री के लिए बहुत ज़्यादा अहम है। क्योंकि इनका जो टाइटल है National Unity, Nation and Nationalism, राष्ट्रीय एकता, राष्ट्र एंड राष्ट्रीयता, क्योंकि इनका सबसे फर्स्ट मोटो था वर्क फॉर द कंट्री, देश के लिए हर काम, वर्क फॉर द सोसाइटी, समाज के लिए हर काम, work for the downtrodden of our society, समाज के शोषित लोगों के लिए हर प्रकार का काम। एंड आज का टाइटल में भी देशभक्ति, राष्ट्रभक्ति, समाज भक्ति की प्रेरणा मिल रही है Jayaprakash Narayan द्वारा रचित इस टाइटल के माध्यम से। Jayaprakash Narayan के द्वारा शुरू किया गया एक मूवमेंट आप सभी जानते भी होंगे, जेपी आंदोलन के नाम से जानते हैं। 1974 में शुरू हुआ, 1977 तक चला। उस वक्त भारत में इंदिरा गांधी की सरकार थी। इंदिरा गांधी के सरकार के खिलाफ इन्होंने बिगुल फूका था। समाज के वंचितों के लिए, समाज के शोषित वर्गों के कल्याण के लिए इनके द्वारा शुरू किया गया एक आंदोलन, जेपी आंदोलन, जेपी मूवमेंट। बट उस जेपी मूवमेंट का जो कंप्लीट नाम है, उसका जो ओरिजिनल नाम है, The movement against suppression of civil liberties, popularly known as JP movement. 1974 में जो आंदोलन शुरू किया गया था Jayaprakash Narayan के द्वारा, उस मूवमेंट का नाम है सप्रेशन ऑफ सिविल लिबर्टीज, जिसको हम लोग शॉर्ट में, संक्षेप में जेपी आंदोलन भी कहते हैं। सिविल लिबर्टीज यानी लोगों के लिए जो आज़ादी दी गई थी, लोगों के लिए जो अधिकार दिए गए थे, उस पर दमन किया जा रहा था भारत सरकार के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, उस वक्त के तत्कालीन गवर्नमेंट के द्वारा, उसी के खिलाफ में इनका आंदोलन शुरू हुआ था। Jayaprakash Narayan left this world, left this earth on the 8th October 1979. 8 अक्टूबर 1979 को Jayaprakash Narayan का निधन हो गया। हमारे बिहार, हमारे सारण जिला के एक सपूत, जिन्होंने भारत के आज़ादी में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, एक फ्रीडम फाइटर बने, उसके बाद समाज के वेलफेयर के लिए, डाउन ट्रोडेंस, शोषित वर्गों के वेलफेयर के लिए आंदोलन शुरू किए। इनके आंदोलन से कई लोग जुड़े जो आज वर्तमान में भारत के अनेक राज्यों में पॉलिटिकल लीडर बने हुए हैं। लुक फॉर द एग्जाम्पल, आप हमारे अपने स्टेट बिहार को देख सकते हैं। जेपी आंदोलन से जन्म लिए हुए कई राजनेता, कई लीडर्स आज अलग-अलग स्टेट में मुख्यमंत्री बने हुए हैं, डिप्टी चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं एंड ग्रेट लीडर बने हुए हैं। तो friends, this is the introduction about Jayaprakash Narayan. Now चलते हैं the title National Unity, Nation and Nationalism. जैसा कि नाम से स्पष्ट है, राष्ट्रीय एकता, राष्ट्र और राष्ट्रीयता, राष्ट्रीय एकता, राष्ट्र और राष्ट्रीयता, अर्थात जेपी Jayaprakash Narayan के द्वारा रचित यह टाइटल जो है, यह जो एक्सट्रैक्ट है, इसमें देशभक्ति की भावना झलक रही है। इनके द्वारा जो कुछ भी इसमें कहा गया है, राष्ट्रीय एकता के लिए कहा गया है, राष्ट्र के लिए कहा गया है, राष्ट्रीयता के लिए कहा गया है। इनके आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी वह राष्ट्रीय एकता के लिए ही हुई थी, राष्ट्र के लिए हुई थी और राष्ट्रीयता के लिए ही हुई थी। अर्थात इसमें तीनों चीज है, राष्ट्र के लिए एकता, राष्ट्र और राष्ट्रीयता। ये तीनों चीजें जो हैं जेपी नारायण के मूवमेंट का देन है। जेपी का जो मूवमेंट हुआ था 1974 में, आंदोलन हुआ था, उस आंदोलन का देन, उस आंदोलन का जो जन्म था, इस तीन बातों पर ही हुआ था। फ्रेंड्स, जेपी नारायण, Jayaprakash Narayan उनके द्वारा लिखित आज की यह जो बहुत ही शॉर्ट एक्सट्रैक्ट है, जिसका इंट्रोडक्शन आज के सेशन में MPS Motivators के माध्यम से आप सभी के लिए। उम्मीद करते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन, हमारा टुमारो सेशन जो होगा समरी फॉर द एक्सट्रैक्ट, जिसमें हम one by one English and Hindi में सारांश का जिक्र करेंगे। बने रहिए MPS Motivators के साथ। वैसे स्टूडेंट्स जो क्लास इलेवेंथ के हैं, BiharBoard से टैग हैं, उनके लिए आज का यह चैप्टर बहुत ही यूजफुल है। आज का इंट्रोडक्शन के साथ वेट फॉर टुमारो, कल का इंतजार कीजिए for the complete summary in Hindi and in English one by one. मिलते हैं कल समरी क्लास में। देखते रहिए MPS Motivators। आज का वीडियोज अच्छा लगे निश्चित रूप से लाइक कीजिए, ग्रुप्स में शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, हमारे ऑनलाइन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, घर बैठे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक मिलेगी। उम्मीद करते हैं आपका प्रिपरेशन एकदम ओके होगा, दुरुस्त होगा। मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में for the complete summary of the chapter number 9 written by Jayaprakash Narayan. Till then, thank you, thank you very much.